नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे अपने YouTube channel PCMB digital Gurukul classes पर। बच्चों, आज हम chapter number one Indian size and location पढ़ने वाले हैं, जिसका रिवीजन है बेटा। थ्री से फाइव मार्क क्वेश्चन है, सोर्स बेस्ड क्वेश्चन चार मार्क के हैं, तो थोड़ा सा लेंथी क्वेश्चन होंगे। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है बच्चों तो ज़रूर करें, ताकि हम आपको लेटेस्ट वीडियोस प्रोवाइड करें और किसी सब्जेक्ट में कोई डाउट है तो भी आप पूछ सकते हैं। चलिए देखते हैं, शुरू के सात क्वेश्चन हैं बेटा, सेवन क्वेश्चन डायरेक्ट क्वेश्चन से पहले उनको करते हैं। सो, बच्चे, the first question is write the longitude and latitudinal extent of India. तो फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर होगा the main stand जो है हमारा latitude eight degree four dot north to thirty seven degree six dot north and from longitude it is sixty eight degree seven dot east to ninety seven degree twenty five dot east. ये हमारा आंसर रहेगा। Why eighty two star thirty east longitude is selected as standard meridian of India because it passes through the central India, hence equidistance from east and west. It is selected as a standard meridian to avoid time lag of two hours from Arunachal Pradesh and Gujarat, वरना वो हमारे से दो घंटे पीछे हो जाएंगे। और इसी को हम इंडियन स्टैंडर्ड टाइम भी बेटा मानते हैं। अगला सवाल है बेटा, write a short note on neighbouring countries of India. तो देखिए इसका कंप्लीट आंसर हम किस तरीके से लिखेंगे बेटा। लैंड फ्रंटियर इंडिया का पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर है जो उसका मर्जर है। India is the second largest populated country, हमारे से आगे चाइना है। बहुत सारी कंट्रीज के साथ हमारा बॉर्डर शेयर होता है, इसमें चाइना, नेपाल, भूटान, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, बांग्लादेश, म्यांमार वगैरह हैं। और वाटर बॉर्डर्स की तरह अगर हम देखते हैं तो श्रीलंका, मालदीव और इंडोनेशिया भी हैं। इसलिए हम जानते हैं कि हमारे को उपमहाद्वीप भी कहते हैं। अफगानिस्तान का एरिया इतने किलोमीटर है। इसकी कंट्री की मेन डिपेंडेंस एग्रीकल्चर पर है। इस्लाम यहाँ का मेन रिलीजन है। जैसे हमें क्वेश्चन में कहा गया था कि कुछ इंपॉर्टेंट कंट्रीज के बारे में हमारे बॉर्डर्स की बताइए, तो बांग्लादेश पहले हमने यही पता किया कौन बॉर्डर है, फिर उनकी बात कर रहे हैं। बांग्लादेश के साथ इंडिया का लॉन्गेस्ट बॉर्डर है जो कि one lakh forty three thousand nine ninety eight square kilometres का है। ऑफिशियल लैंग्वेज वहाँ की बंगाली है। भूटान का area thirty eight thousand three ninety four square kilometre है। बुद्धिज्म और हिंदुइज्म फॉलो करने वाले लोग हैं। Source of income agriculture, tourism और हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी है। चाइना जो हमारे बॉर्डर में है रैंक वन है वर्ल्ड पॉपुलेशन में। इसका area ninety five lakh ninety six thousand nine sixty square kilometre है। ये काफ़ी इनके जो रिलेशंस हैं वो खिंचे हुए रहते हैं, स्ट्रेन्ड रिलेशंस हैं। म्यांमार का area six lakh seventy six thousand five seventy eight square kilometre है। Fourth largest export market Myanmar की जो है is India. Nepal का area one lakh forty seven thousand one eighty one square kilometre है। World tallest mountain Mount Everest यहाँ पर है और यहाँ की ऑफिशियल लैंग्वेज नेपाली है। पाकिस्तान का area seven lakh ninety six thousand ninety five square kilometre है। ऑफिशियल लैंग्वेज उर्दू है। इस्लाम यहाँ का रिलीजन है। श्रीलंका जिसका वाटर बॉर्डर है इंडिया के साथ, वो पॉक स्ट्रेट से सेपरेट होता है इंडिया से। Maldives south west of India में है, बहुत ही छोटा सा आइलैंड है। 298 स्क्वायर किलोमीटर्स पर ये पूरा बसा हुआ है।
अगला क्वेश्चन है बेटा, short note on islands in India. India has two group of islands, the Lakshadweep islands जो कि अरेबियन सी में है, मालाबार कोस्ट ऑफ केरला के पास। There are small group of coral islands. Kavaratti is the administrative capital of Lakshadweep. The Pitt Island is uninhabited and has a bird sanctuary. Andaman Nicobar Islands जो है बे ऑफ बंगाल में है and are elevated portion of submarine mountains. ये सभी islands close to equator lie करते हैं, इसलिए यहाँ पे क्लाइमेट हॉट रहता है और वेट रहता है थ्रू आउट द ईयर, और फॉरेस्ट काफ़ी डेंस रहते हैं। अगला सवाल है, describe India's relationship with western countries through time. India के बेटा ट्रेड रिलेशंस रहे हैं वेस्टर्न वर्ल्ड से even during existence of old Indus valley civilizations, both by land and sea. उस टाइम भी हम वहाँ से मिर्च मसाले वगैरह वहाँ देते थे और वहाँ से कुछ चीज़ें लाते थे। Some Indus Valley seals have been found at Mesopotamia, which indicates that India had direct trade relations with it. India kept trade relations with Babylon and Persia as well. Next question है बेटा, why the difference between duration of day and night hardly felt at Kanyakumari but not so in Kashmir? Kanyakumari is located near the equator, जबकि कश्मीर फार फ्रॉम इक्वेटर है, इसलिए ऐसा होता है। We know that day and night are almost 12 hours on equator. Hence, placed close to equator do not feel the duration of day and night. The difference increases as we go far from the equator. इसलिए जम्मू कश्मीर में भी फील होता है, कन्याकुमारी में फील नहीं होता है। The central location of India at the head of Indian Ocean is of great significance. इस बात को बताएं। India is centrally located on the world map. It is surrounded by three water bodies. South में Indian Ocean, Bay of Bengal east में और अरेबियन सी वेस्ट में। India favourably located a world highway of trade पर and commerce both to eastern and western countries, हम वहाँ पर अपना ट्रेड कर सकते हैं। India is situated in the middle of the Asian continent and has vast and open market very near to it both sides. Ocean routes like Suez Canal and Cape of Good Hope passes through Indian Ocean. India is bordered by the Himalayas in northwest, thus protect India from invasion. India has been able to establish close cultural and commercial contacts with the countries of West and East due to its central location even during ancient times. तो ये सेवन क्वेश्चंस हो गए बेटा, आइए आगे करते हैं। अब बेटा आगे हमें इस पैराग्राफ में से क्वेश्चन करने हैं, सात क्वेश्चन ऊपर के हैं। देखिए 1 2 3 4 6 7 हम कर चुके हैं। India's contacts with the world have continued through ages, बिल्कुल सही बात है, थ्रू द लैंड रूट्स। अब maritime contacts, the various passes across the mountains in north, उन्होंने पैसेज प्रोवाइड किया है to the ancient travellers. Oceans ने रिस्ट्रिक्ट किया था इस पैसेज को लंबे समय तक। These routes have contributed to exchange of ideas and commodities, विचारों का आदान प्रदान और चीज़ों का इससे हुआ है लैंड रूट से। आइडियाज ऑफ उपनिषद और रामायण, स्टोरीज ऑफ पंचतंत्रा और भारत के न्यूमरल्स और डेसिमल सिस्टम भी इसी कारण पूरी दुनिया में पहुंचे हैं। The species muslin and other merchandise भी, कमोडिटीज भी भारत से दूसरी कंट्रीज में गई है, जबकि ग्रीक स्कल्पचर का इन्फ्लुएंस और architectural style of dome and minarets from West Asia भी भारत के पास आई है।
आइए क्वेश्चन करते हैं। Which of the following was the oldest mode of communication by India to contact the world? तो land route. Where did the decimal system originate? India. Decimal system originated in India. Which western architectural styles had influence on Indian architectural styles? तो इसका आंसर होगा बेटा ये थर्ड का Greek sculpture has. List few items which were exported to different countries from India during export times. तो यहाँ पर आप ये कर देंगे fourth. This will be the answer number 4 friends. तो ये आपको ध्यान रखना है बेटा। इसी के साथ ये वर्कशीट समाप्त होती है। Have a good day friends, please subscribe to our channel and keep supporting us.